जी हाँ दोस्तों, मैं कुमार और आप देख रहे हैं Arunz Creation. आज का वीडियो है जो Lightroom के अंदर हम जो होली के फ़ोटोज़ जो आपने शूट देखा था मेरा, उनको हम कैसे एडिट करेंगे। ये जो एक सैंपल है मेरे पास जिसको मैंने एडिट करके रखा हुआ है पहले से, और इसका अगर हम ओरिजिनल फ़ोटो देखें तो ये कुछ ऐसा फ़ोटो था। तो ये था ओरिजिनल फ़ोटो। तो इस फ़ोटो को हम इस तरह के पॉप कलर्स हैं, आई कैचिंग फ़ोटोज़ हैं, इसमें हम कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो आइए हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो के साथ। तो सबसे पहले जो है आपको जो है Lens Correction करना होगा। Lens Correction के लिए सिंपली यहाँ पे आप करेंगे enable profile correction, और यहाँ पे अगर आपका Lightroom जो है उसको नहीं ढूंढ पा रहा है कि कौन सा जो कैमरा, आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है कि कौन से कैमरा से आपको जो photo वो क्लिक की है। निकॉन का जो है ऑब्वियसली, और यहाँ पे ऑटोमेटिकली ये सारा कुछ उसको डिटेक्ट कर लेगा कि कौन सा जो कैमरा है, कौन सा लेंस है। तो नेक्स्ट हमारे पास जो आता है कि हमें जो करना है और एक्सपोज करना है photo को, उसके लिए मैंने हाईलाइट्स माइनस, Shadow को थोड़ा सा प्लस में रखा ताकि एक डिटेल निकल के आए मेरे पास। उसके बाद थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट चाहिए मुझे, और उसके बाद जो है एक नई कमांड इसमें इंट्रोड्यूस की गई है जो Lightroom 2020 है, वो है टेक्सचर और Clarity. Clarity पहले से था और टेक्सचर को इसमें ऐड किया गया है, इसके लिए टेक्सचर मुझे बहुत ज़्यादा चाहिए photo में, थोड़ा बहुत Clarity, और फिर मैंने Vibrance को बढ़ाया, और उसके बाद थोड़ा बहुत मुझे जो है Saturation चाहिए, और मुझे चाहिए इसमें Cinematic Feel. Cinematic Feel के लिए और यहाँ पे मुझे RGB मोड के अंदर मुझे यहाँ पे थोड़ा सा ये चीज़ को ऐड करना है, और अगेन मैं यहाँ पे ब्लू चैनल में जाऊँगा और यहाँ से मुझे येलो ऐड करना है। येलो के बाद मुझे यहाँ पे ऐड करना है थोड़ा बहुत ब्लू, और उसके बाद जो है बहुत ही स्पेशल एक ट्रिक है मेरे पास जो है एडजस्टमेंट टूल्स हैं, उनको मैं यूज़ करने वाला हूँ यहाँ पे। और मेरे पास ये टूल है जो रेडियल जो फिल्टर है, तो मैं इसको अप्लाई करूँगा यहाँ पे, और जो किनारे हैं इसके उसको मैं अंडर एक्सपोज करना चाहता हूँ। उसके लिए मैंने जो है एक्सपोजर को डाउन किया और इसको मैं एडजस्ट करता रहूँगा ताकि जो इसका इफेक्ट है सिर्फ और सिर्फ मुझे एजिस पे मिले, फेस के ऊपर ना मिले। अगेन मैंने ओके किया यहाँ से। अब जो है मैं Brush को अप्लाई करना चाहूँगा यहाँ से। Brush मैंने यहाँ पे क्लिक किया, Brush जो है उसके बाद यहाँ से टेक्सचर मुझे चाहिए बहुत सारा, Clarity मुझे चाहिए, और मैं फिर जो है फेस के ऊपर इसको अप्लाई करने वाला हूँ ताकि जो है सेंटर में जो है फोकस एरिया सेंटर में आए और जो किनारों के ऊपर जो है बंदा ना देखे देखने वाला। और ये देखिए बहुत ही आसानी से जो है मैं टोन को अचीव करता जा रहा हूँ। और फिर मैं अगेन मैंने ओके किया, और इस बार मैं एक लूँगा रेडियल फिल्टर। रेडियल फिल्टर को यूज़ करके मैंने सेंटर के ऊपर थोड़ा सा मुझे एक तो नो डाउट कि मुझे टेक्सचर ही दोबारा चाहिए, मैंने एक तो टेक्सचर यहाँ से अप्लाई किया और दूसरा फिर मैंने थोड़ा बहुत यहाँ से एक्सपोज़र को मैंने जो है बढ़ाया।
तो फिर मैंने यहाँ से ओके किया और थोड़ा बहुत अगर मुझे लग रहा है इसमें कि मुझे यहाँ से ब्लू थोड़ा सा ऐड कर देना चाहिए तो थोड़ा सा Vibrance भी हम ऐड कर देंगे। और अगेन I think मुझे थोड़ा सा और टेक्सचर चाहिए और उसके बाद जो है मैंने अगेन Brush लिया और यहाँ पे चला दिया एक बार और। तो इस तरह जो आपको जो है Lightroom के अंदर फ़ोटोज़ को एडिट करना है। अगर आप मेरे Lightroom के कंप्लीट ए टू जेड जो ट्यूटोरियल्स हैं उनको परचेज़ करना चाहते हैं, उनका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वहाँ से हम उनको परचेज़ कर सकते हैं। इसके लिए एक मैंने स्पेशल आर्टिकल भी लिखा, उसको रीड करिए, देखिए कि हमें जो है Lightroom को कैसे यूज़ करना है, कैसे अपनी फ़ोटोज़ को एनहांस करना है। Thank you friends, keep watching Arunz Creation.